कि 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 हलो दोस्तों आज हम बनाएंगे एक लाइन टेस्टर तो उससे बनाने के लिए पहले आपको चाहे इसा एक पेन और इसका जोड़ी फिले इसको केक देंगे और फिर आपको चाहे इसे खिले इसको ऐसे घुसा देंगे फिर आपको चाहे आइसा एक स्प्रिंग तो एक बार घुसा के देख लेते हैं कि इसका अंदर जा रहा है के नहीं फिर जो मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट है वो यह जो वान मेगा ओहम का रेजिस्टंस है इसको चाहिए आप अगर वान मेगा हम से कम रेजिस्टंस ले तो आपको सॉक लेगा हो सकता यह काम करें लेकिन आपको सॉक लेगा जरूर तो इसको स्प्रिंग के साथ ऐसे इसको लागा देने के बाद आपको चाहिए ऐसा एक LED रेड कालर करेंगे तकि आपकी अच्छे से लूज कनेक्शन ना हो फिर दोस्तों आपको चाहिए ऐसा एक मैटल का स्ट्रिप फिर इसे इसके अंदर घुसाएंगे और मोड देंगे फिर एक छोटा सा तार लेंगे और इसके साथ इसको लागा देंगे फिर दूसरे टार्मिनल को इस LED के साथ लागा देंगे फिर इस टार्मिनल को भी सोलवरिंग कर देते हैं फिर ये पूरो सार्किट को इसके अंदर घुसाएंगे इसको ध्यान से लागाना रेजिस्टर के आगे बीशे तार्मिनल नहीं होना चाहिए नहीं तो आपको अगर इलेक्ट्रिक के बारे में ज्यादा कुछ पाता नहीं तो आप इसे मत बनाना ये काफी खात्रनाक हो सकत है फिर इस धक्कन को लगा देता है फिर दोस्तों और एक मोस्ट इंपोर्टेंट काम बाकी रहेगा कि इसको एक दम वाटर पूप बनाना चाहिए तो इसके उबर आम फेपकुक दिया है और इधर साइड बेभी ताकि पानी कहीं से भी इसके अंदर जाना पाए अगर बहुत जोर से इलेक्टिक सॉक लगेगा तो ध्यान से इसको करना चलिए दोस्त अब टेश्ट करते हैं तो दोस्त अब देख पर एकी स्वीच ऑन है और अमार जो टेस्टर का एलीड है जल रहा है अब स्वीच आफ है तो देख पर एक एलीड नहीं जल रहा है हम तो सब्सक्राइब करके बगलबले जो बेलाएक है उसको बाजा दीए तो दोस्तों मिलते रहे सुडियो में तब तक के लिए टाटा बबाई